बिस्मिल्लाहिर राह्मान राहीम असलामुलेकुम फ्रेंट्स एमीदा सब ख्याड़ी यह से होंगे आज हम अपके साथ ओंट का कोर्मा बनाने की रेसिपी शेयर करेंगे हस पर जुरूरत ओंट का गोश्ट लें फिर इसको सिरका लगाकर 10 मिन्ट तक रख दें फिर इसको अच्छे से पानी से वाश कर लें फिर प्रेशर कुकर लें और उसमें ओईल और प्याज शामिल कर दें फिर इसमें लोंग दारचिनी मोटी लाइची शामिल कर दें फिर इन चीजों को थोड़ा सा कुकर लें फिर अधरक और लहसन का पेस्ट और गोश्ट शामिल कर दें अब गोश्ट को भून लें फिर सुर्खमिच पाउडर, हल्दी पाउडर और दहीं शामिल कर दें और फिर इसमें हस्पे जुरूरत पानी शामिल कर दें और फिर pressure cooker को डगन दे के cover कर दें और जब इसकी CT चल जए तो इसको CT के साथ 35 मिंड तक cook लें cook लेने के बाद इसमें नमक और सुखा दनिया और जीरा कुटा हुआ शामिल कर दें कि नमक इसमें कम शामिल करें और उसके बाद आप detect करके इसमें ज्यादा कर सकते हैं आखिर में और फिर हरी मिट्चें शामिल कर दें और अच्छे से इन सब चीजों को बूंद लें और फिर गोश्ट को चेक का लें कि ये गल गया है के नहीं फिर इसमें जुरूरत के हसाब से पानी शामिल कर दें और गोश्ट के त्यार हो जाने तक कोका लें जब उंट का कोड़मा बनकर त्यार हो जाए तो इसको डिशाउट का ले और आखिर में इस पर थोड़ा हरा धनिया शामिल कर दें अमीद करता हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत पजान दाएगी जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल सबस्क्राइब कर दें वीडियो लाइक कर दें और दोस्ते के साथ शेर कर दें अपना बहुत ख्यार कियेगा मुझे द्वाओं में याद रखियेगा अलाहाफीज